नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Duniyan पे। मैं पूनम आपके साथ। मध्य प्रदेश में मिलेट्स यानी मोटे अनाज का उत्पादन करने वाले किसानों को प्रति किलो दस रुपए की प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। डॉक्टर मोहन यादव सरकार इसके लिए रानी दुर्गावती श्री अन्न प्रोत्साहन योजना शुरू करने जा रही है। कैबिनेट बैठक में ये फैसला लिया गया है। प्रोत्साहन राशि किसानों के बैंक खातों में सीधे जमा कर दी जाएगी। इसका उद्देश्य मोटे अन्न के प्रति रुचि बढ़ाना है। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव कैबिनेट की बैठक बुधवार को जबलपुर में हुई। मंत्रियों को विभाग बंटवारे के बाद इस पहली कैबिनेट बैठक में कई फैसले लिए गए। इनकी जानकारी देते हुए संसदीय कार्य मंत्री कैलाश विजयवर्गीय ने बताया कि हर वर्ष रानी अवंतिका बाई लोधी और रानी दुर्गावती सम्मान दिए जाएंगे। ये सम्मान समाज सेवा के क्षेत्र में काम करने वाली महिलाओं को मिलेंगे। दोनों वीरांगनाओं पर अध्ययन के लिए सभी विश्वविद्यालयों में फेलोशिप शुरू होगी। इसके साथ ही स्कूल कॉलेजों के शैक्षणिक पाठ्यक्रमों में दोनों वीरांगनाओं के जीवन गाथा को शामिल किया जाएगा। डॉक्टर मोहन यादव मंत्रिमंडल की ये तीसरी बैठक थी। पहली बैठक तेरह दिसंबर को हुई थी। इसमें मुख्यमंत्री और दोनों डिप्टी सीएम जगदीश देवड़ा और राजेंद्र शुक्ल शामिल थे। दूसरी बैठक छब्बीस दिसंबर को कैबिनेट विस्तार के बाद परिचयात्मक रूप में हुई थी। मध्य प्रदेश मंत्रिमंडल की अगली बैठक चौदह जनवरी को मकर संक्रांति के मौके पर बाबा महाकाल की नगरी उज्जैन में होने वाली है। डॉक्टर मोहन यादव कैबिनेट की बैठक हर संभाग में प्रस्तावित है। जबलपुर के बाद उज्जैन में और फिर दूसरे संभागों में बैठक होगी। उज्जैन की बैठक मकर संक्रांति के मौके पर करने का निर्णय सीएम ने शपथ लेने के बाद ही लिया था। इसी के साथ बने रहे Raaznama Duniyan के साथ। धन्यवाद।